यह मैंने क्राप पेपर लिया है तो क्राप पेपर को ऐसे हब फोल्ड करना है हब फोल्ड करके यहां पर लाइन ड्रॉ करना है और इसे कट करना है यह कट करने के बाद यहां पीज जो है उसको अगेन ऐसे आप कोल करना है चाहे तो आप बाट साइड में कर सकते हो इस तरह ऐसे रखके फिर इस पर पेंसिल से मार्किंग करेंगे इसे मार्किंग करना है देन उसको कट करना है अब हम यह एक दूसरे काप पेपर पे इसको ऐसे स्टिक करेंगे तो हम यह पे गम लगाएंगे यहाँ पर गम लगाके इस पर यह पर अच्टिक करना है अ कर गम रस only बदूसरे कर दोसरे की दूसरे काते हम हम यहां पर ऐसे आउटलाइन करेंगे इस तरह यह आउटलाइन मैंने ड्रॉप किया है अब हम लोग यहां पर ऐसे उसका फ्लेम ड्रॉप करेंगे और एक स्मॉल तुक्डा लेना है इसको इस तरह फोल्ड करना है और ऐसे कव ड्रॉप करना है और इसे कट करेंगे हम इसको इसके अंदर ऐसे स्टिक करेंगे अब हमें लास्ट में यह पूरा शेप को कट करना है कट होने के बाद यह हमारा दिया ऐसे रेडी हो गया है झाल